आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आपका हमारे इस YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में shattila ekadshi का महत्व व कथा सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से भगवान श्री हरि की कृपा से मनुष्य दुर्भाग्य और दरिद्रता को त्यागते हुए अन्न धन सुख व समृद्धि को पाता है। श्री हरि की कृपा से सब सुखों को भोग कर अंत में मनुष्य परम धाम को जाता है। कथा सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को Subscribe करें, bell icon को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। बंधुओं, माघ माह के कृष्ण पक्ष में आने वाली ekadshi shattila ekadshi के नाम से जानी जाती है, जो कि इस बार वर्ष दो हज़ार इक्कीस में सात फरवरी दिन रविवार की है। shattila ekadshi वर्ष की बड़ी एकादशियों में से एक है, इसलिए मनुष्य को इस ekadshi का व्रत जरूर करना चाहिए। आइए अब सुनते हैं इसका महत्व और कथा। एक समय दलभ्य ऋषि ने पुलस्त्य ऋषि से पूछा कि हे महाराज, मनुष्य लोक में आकर लोग ब्रह्म हत्या आदि अनेक पाप करते हैं, पराया धन चुराते हैं, दूसरों को कष्ट देते हैं। ऐसा करने पर भी वे नरक में ना जाएं। हे ब्राह्मण, ऐसा उपाय कहिए। अल्प दान करने से अनायास पाप दूर हो जाए, उसे कहिए। पुलस्त्य ऋषि बोले, हे महाभाग, तुमने बहुत सुंदर प्रश्न किया है, जिसको ब्रह्मा, विष्णु और इंद्र आदि देवताओं ने किसी से नहीं कहा, तुम्हारे पूछने पर उस गुप्त बात को तुमसे कहूँगा। माघ माह के आरंभ में मनुष्य को स्नान आदि करके शुद्ध रहना चाहिए। इंद्रियों को वश में करके काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या तथा द्वेष आदि का त्याग कर भगवान का स्मरण करना चाहिए। ऋषि बोले, माघ माह आने पर मनुष्य को चाहिए कि वह गोबर, कपास और तिल मिलाकर एक सौ आठ पिंड बनाए और ekadshi वाले दिन सुबह स्नान आदि क्रियाओं से निवृत्त हो व्रत का संकल्प ले। श्री हरि की पूजा कीर्तन करते हुए ekadshi का उपवास रखे। रात्रि में जागरण करे और गोबर के बने हुए एक सौ आठ पिंडों से हवन करे। शंख चक्र गदाधारी भगवान का पूजन करे। चंदन अगर कपूर चढ़ावे। बूरा मिला हुआ नैवेद्य चढ़ाकर बारंबार हरि नाम का स्मरण करे। पेठा, बिजोरा और नारियल आदि से पूजा करे। यदि इन सब चीजों का अभाव हो तो सुपारी ही श्रेष्ठ है, वह भगवान को अर्पित कर पूजा करे। फिर अर्घ देकर जनार्दन का पूजन करके प्रार्थना करे, हे कृष्ण, आप दयालु तथा पापियों को मोक्ष देने वाले हो। हे जगतपते, मेरे दिए हुए अर्घ को लक्ष्मी सहित स्वीकार करिए। फिर वस्त्र आदि ब्राह्मण को देकर पूजन करे। जल से भरा घड़ा ब्राह्मण को दे और कहे कि हे प्रभु, मेरे ऊपर प्रसन्न हो। जो मनुष्य इस विधि से व्रत को धारण करता है वह खेत में तिल बोने से जितनी संख्या में तिल पैदा होते हैं उतने हजार वर्ष तक वह स्वर्ग में निवास करता है। इस दिन तिल का स्नान, तिल का उबटन, तिल से होम, तिल से तर्पण, तिल का भोजन और तिल का दान करना चाहिए। ये छह प्रकार की विधि पापों का नाश करती है। इसी से इस ekadshi का नाम shattila ekadshi पड़ा है। इस दिन पंचामृत में तिल मिलाकर भगवान को स्नान कराना चाहिए। इस प्रकार विधि पूर्वक किया हुआ ekadshi का व्रत व दान सब प्रकार के पापों को नष्ट कर देता है। पुलस्त्य ऋषि बोले, एक बार नारद जी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे भक्त भावन, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो कृपया मुझे बतलाइए कि shattila ekadshi से क्या फल मिलता है। नारद जी की बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण बोले, हे नारद जी, इस विषय में जैसा वृतांत मैंने देखा है वह तुमसे कहता हूँ, सुनो। प्राचीन काल में मृत्यु लोक में एक ब्राह्मणी ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करती हुई देवताओं का पूजन करती थी।
वह सदैव व्रत किया करती थी। एक समय वह लगातार एक माह तक व्रत करती हुई श्री हरि की पूजा में दिन रात लगी रही। इस कारण उसका शरीर अत्यंत दुर्बल हो गया। यद्यपि वह अत्यंत बुद्धिमान व मुझ में पूर्ण भक्ति रखने वाली थी, फिर भी उसने कभी भी देवताओं के निमित्त ब्राह्मणों को अन्न या धन का दान नहीं दिया। उसकी भक्ति से प्रसन्न होकर एक दिन मैंने सोचा कि ब्राह्मणी ने व्रत आदि से अपना शरीर शुद्ध कर लिया है। व्रतों द्वारा इसने अपने शरीर को सुखाकर विष्णु लोक जाने का रास्ता खोल लिया है, लेकिन इसने कभी भी अन्न और धन का दान नहीं दिया, जिससे कि सबकी तृप्ति होती है और दान देने वाले को भी संतुष्टि मिलती है। अतः इसके उद्धार के लिए मुझे इसके समक्ष जाना चाहिए। भगवान बोले, हे नारद जी, ऐसा सोचकर मैं भिक्षुक के रूप में मृत्यु लोक में उस ब्राह्मणी के पास गया और उससे भिक्षा मांगी। मुझे देखकर वह बोली, हे ब्राह्मण, तुम कहाँ से आए हो, किस लिए आए हो, सत्य वचन कहो। मैंने कहा, मुझे भिक्षा चाहिए। यह सुनकर उसने एक मिट्टी का ढेला उठाया और मेरे भिक्षा पात्र में डाल दिया। मैं वही लेकर स्वर्ग वापस आ गया। कुछ समय बाद वह ब्राह्मणी भी अपना शरीर त्याग कर स्वर्ग में आ गई। उस ब्राह्मणी को मिट्टी का दान करने से स्वर्ग में सुंदर महल मिला, परंतु उस महल में अन्न और धन कुछ भी नहीं था। यह देखकर वह मेरे पास आई और बोली, भगवन, मैंने अनेक व्रत आदि से आपकी पूजा की, परंतु फिर भी मेरे घर में अन्न धन कुछ भी नहीं है, इसका क्या कारण है? तब मैंने उससे कहा कि तू जैसे आई है उसी तरह अपने घर वापस चली जा। कुछ समय बाद देवताओं की स्त्रियां कौतूहल के वश तुझको देखने आएंगी। जब वह तुम्हें अपने घर का द्वार खोलने को कहें तो तुम उनसे कहना, पहले मुझे अन्न धन व मोक्ष देने वाली shattila ekadshi का महत्तम और पुण्य कहो, फिर मैं द्वार खोलूंगी। मेरे ऐसे वचन सुनकर वह अपने घर चली गई और द्वार बंद कर लिया।
जब देव स्त्रियां उसे देखने आई और द्वार खोलने को कहा तो ब्राह्मणी बोली, पहले आप मुझे shattila ekadshi का महत्तम कहो, फिर मैं द्वार खोलूंगी। तब उनमें से एक देव स्त्री ने shattila ekadshi का महत्तम उसे सुना दिया। तब ब्राह्मणी ने द्वार खोला। देव स्त्रियों ने उसे देखा कि ना तो वह गंधर्वी है, ना देवी है, ना आसुरी है, ना नागिन है, वरन पहले जैसी मानुषी है। तब उस ब्राह्मणी ने देव स्त्रियों के कहे अनुसार shattila ekadshi का व्रत किया, जिसके प्रभाव से वह सुंदर और रूपवती हो गई तथा उसका घर अन्न, धन, वस्त्र, स्वर्ण, चांदी आदि समस्त सामग्रियों से युक्त हो गया। इस प्रकार shattila ekadshi का महत्तम सुनाकर पुलस्त्य ऋषि वन को चले गए। अतः प्रत्येक मनुष्य को shattila ekadshi का व्रत रख तिल आदि का दान करना चाहिए। इसके प्रभाव से मनुष्य दुर्भाग्य, दरिद्रता और अनेक प्रकार के कष्टों को त्याग कर विष्णु लोक को प्राप्त करता है। बोलो विष्णु भगवान की जय। बंधुओं, भगवान श्री हरि की कृपा आप व आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।